ओके, तो आज डेट है 10 अगस्त और अभी मैं हूँ मदमहेश्वर में अपने होटल रूम में। यह है होटल जहाँ मैं रुका था, अन्नपूर्णा होटल एंड रेस्टोरेंट। तो अपने दर्शन वगैरह तो सब कल हो गए थे। अभी मैं सारी अपनी पैकिंग वैकिंग कर रहा हूँ और उसके बाद बढ़ रहे हैं यहाँ से नीचे की तरफ को। बाकी मौसम यहाँ पे बिगड़ने लगा है, देखो वो सामने से धुंध आ रही है ऊपर को, ऊपर जा रही है। सो ये सामने यहाँ से भी सारी ये धुंध धुंध आ रही है। तो सुबह तक तो अच्छी धूप खिली हुई थी, पर अभी अभी अचानक बिगड़ने लगा मौसम। खैर अब मौसम ख़राब भी हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, अब तो नीचे ही जाना है, कुछ भी करके शाम तक तो पहुंच ही जाएंगे। और आज ज़्यादातर डाउन ही रहने वाला है, लगभग 9 किलोमीटर तक। क्या है वो जगह बंतोली, वहाँ पे एक अंकल मिले थे, उनकी दुकान थी, मतलब मेरे से जिद कर रहे थे आज यहीं रुक लो, आज यहीं रुक लो। मैंने कहा अभी तो टाइम है, अभी क्या, अभी रुक के क्या करूँगा। तो मैं नानू पहुँच गया था उस दिन, कल, सॉरी कल नहीं परसों। तो उन्होंने कहा था कि वापसी में जब आओगे तब ज़रूर रुकना, अगर रुक नहीं पाए तो कम से कम खाना खा के जाना। मैंने कहा चलो ठीक है, खाना खा के जाऊँगा। तो हमारा आज का खाना बंतोली पे होगा, जो कि यहाँ से लगभग 9 किलोमीटर है मदमहेश्वर से। तो यहाँ मदमहेश्वर से मैं चला हूँ लगभग 8:45 बजे। देखते हैं शाम को कितने बजे तक पहुँचते हैं नीचे। अभी भी ये घुप जंगल ही है और कोई है भी नहीं, कोई नीचे को भी नहीं जा रहा, कोई ऊपर को भी नहीं आ रहा। देखो मौसम यहाँ पे कुछ ऐसा हो गया है, टोटल धुंध छा गई है सब जगह। देखो ऊपर को मौसम पूरा ख़राब है और नीचे यहाँ फर्स्ट क्लास धूप आई हुई है। तो थोड़ा सा नीचे पहुँच जाएंगे, उसके बाद मौसम एकदम ठीक है, फर्स्ट क्लास।
वो देखो सामने उधर वो नल आ गया है जहाँ पे मैंने कल आते वक्त हाथ मुंह धोया था, ब्रश किया था। तो अभी भी ब्रश वहीं पे कर लेंगे यार, मैंने ब्रश नहीं कर रखा है सुबह से, मतलब बाकी फ्रेश हो गया था, बस ब्रश नहीं किया था। ओके तो हो गया ब्रश, अब मुंह भी काफ़ी फ्रेश फ्रेश सा हो गया है। अब मज़े मज़े से बढ़ेंगे नीचे को। तो ये अब मैं धूप वाली जगह पे तो आ गया, लेकिन अब यहाँ धूप से गर्मी हो रही है। अगर ऐसे ही चलते रहा तो पसीने पसीने हो जाऊँगा। और ये फाइनली हम पहुँच गए नानू, जहाँ मैं कल रुका हुआ था। कल नहीं सॉरी परसों। तो ये मंदिर से यहाँ तक मेरे 5.5 किलोमीटर पूरे हो गए। अबे यार मैं अपना वो गले में जो बांधा था मैंने कपड़ा वहीं भूल आया, ऐसा लग रहा है मुझे। तो लास्ट में आते वक्त मैं उसे उठाना भूल गया शायद। मतलब 20-50 रुपये का होता तो कोई दिक्कत नहीं थी, पर वो 300 रुपये का ना, रॉयल एनफील्ड का था वो। मुझे उसका कलर बहुत पसंद था इसलिए लिया था मैंने। कोई बात नहीं, अब एक और लेना पड़ेगा। अब उसको लेने ऊपर कौन जाएगा। ये आ गए हम एक पिलर वाली छतरी पे। तो एक्चुअली क्या होता है ना, हम लोग जैसे डाउन में आते हैं तो हमारे पाँव ऐसे बढ़ते हैं, तो ऐसे बढ़ने में क्या होता है, जो आगे के फिंगर टिप्स होते हैं ना हमारे, वो जूते के आगे वाले हिस्से में बिल्कुल दबते रहते हैं, दबते रहते हैं बार बार। तो उसी वजह से ये अंगूठे और जो बाकी उंगलियां होती हैं दर्द कर जाती है पाँव की। तो यही दिक्कत होती है डाउन में उतरने में। बाकी अगर आपका ट्रैक लंबा है तो फिर जब आप अपना ट्रैक पूरा कर लोगे उसके बाद यहाँ घुटनों में और इस हिस्से में बहुत दर्द होता है। ये देखो यहाँ से नीचे से कितना बढ़िया व्यू आ रहा है। ये मेन नदी आ रही है मदमहेश्वर गंगा, और वो दूसरी पता नहीं कहाँ से कौन सी आ रही है, इसी नदी में मिल जा रही है।
तो इन रास्तों में ना ये इस तरह की छिपकलियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं, अचानक आपके सामने से गुजर जाएगी। इस रास्ते में, रुद्रनाथ के रास्ते में, केदारनाथ के रास्ते में, इन रास्तों में ये छिपकलियाँ पता नहीं क्यों मिलती हैं, मतलब यहाँ को बहुत होती हैं। भूख भी लगने लगी है यार तेज अब। तो अब बंतोली पहुँच ही गए हैं, बढ़िया करके खाना खाते हैं, फिर चलेंगे आराम से, और एक अच्छा ब्रेक भी हो जाएगा। पाँव की भी हालत ख़राब हो गई है। वहाँ पे आराम से थोड़ी देर जूते खोल के बैठे रहेंगे, खाना खाएंगे, फिर बढ़ेंगे आगे को। ओके जी, तो आ गया मेरे सामने बंतोली। अब यहाँ पे देखते हैं खाना क्या मिलता है। और वो उधर दिख रहा है गोंडार, यह है बंतोली, वो गोंडार। तो यहाँ पे अभी हमने खाना वगैरह किया है, दाल चावल अचार और पापड़ था। तो पहुँच गए हम गोंडार। देखो ये यहीं पे मैंने चाय पी थी उस वक्त जब हम ऊपर को जा रहे थे। अभी तो मूड नहीं कर रहा, अभी खाना ही खा रखा है। गर्मी से हालत ख़राब हो रही है, धूप तेज हो रही है, आगे छाया आ रही है, थोड़ी देर छाया में बैठते हैं, थोड़ी गर्मी कम हो जाए, उसके बाद बढ़ेंगे आगे को। ये वही मंदिर है जो हमारे जाने में शुरू में पड़ा था, और ये रास्ता हमारा, वो सामने जो दिख रहा है वो है गोंडार विलेज। तो बस बढ़ते हैं यहाँ से आप आगे को।
भाई यहाँ से चढ़ाई शुरू हो गई है और अब सांस फूलने लगी है। अब आराम आराम से रुक रुक के चलना पड़ेगा। और मेरे ख्याल से वो वाटरफॉल आने वाला है जो परसों दिखा था हमें। वो वाटरफॉल के आगे 2 मिनट खड़े होंगे, तब पसीना पसीना हो गया है। वहाँ की ठंडी हवा से सूख जाएगा, एकदम चिल्ड फ्रेश हवा आती है। वो देखो बादल बिल्कुल ख़तरनाक लग गए हैं और अब बादलों के गड़गड़ाने की आवाज़ भी आ रही है, तो बारिश होने के चांस भी हैं। ओ भाई आज तो बड़ा ख़तरनाक आ रहा है। 2 मिनट का ब्रेक। अब सिर्फ चढ़ना चढ़ना है ना, तो हालत ख़राब हो जा रही है। रोड में जहाँ पे मेरी बाइक खड़ी है वो यहाँ से लगभग 1.5 से 2 किलोमीटर बचा है, तो वहाँ पहुँचते हैं, उसके बाद ही मिलते हैं। तो यार उधर वो एक मकान जैसा दिख रहा है मेरे को, उसके ठीक बगल में एक 4 व्हीलर खड़ा है, इसका मतलब रोड आ गई है और हम पहुँचने वाले हैं। मेरी बाइक भी उधर ही खड़ी है। हाँ लगभग पहुँच ही गए हैं। देखो यहाँ से गोंडार 4.250 दिखा रहा था, नानू 9, मदमहेश्वर 14.5। तो यानी कि पहले दिन मैं 9 किलोमीटर चला था। दिन में 1:20 पे शुरू किया था मैंने और शाम को 6:30 के आसपास मैं पहुंच गया था वहाँ। आ गई रोड। ये रोड मेरे ख्याल से मदमहेश्वर को ही कट रही है। मदमहेश्वर तक जाएगी नहीं जाएगी पता नहीं, पर कहीं तक तो जाएगी। ओके तो भाई देखो ये है Kailash tourist lodge and hotel. यहाँ पे भी आप रुक सकते हो अगर जैसे आपको मदमहेश्वर जाना है तो। रांसी में ही ज़्यादातर लोगों का स्टॉप रहता है शाम के वक्त का, क्योंकि इसके बाद से शुरू होती है हमारी मदमहेश्वर की पैदल यात्रा। तो यहाँ पे भी रहने का खाने का सब सुविधा उपलब्ध है। तो इन्हीं भाई साहब का है होटल सामने। यहीं पे मैंने अपना सारा सामान रखवा रखा था, तो सामान सारा भी पैक कर दिया। अब चल रहे हैं यहाँ से घर की तरफ को। अभी टाइम हो रहा है 3:55, 4 बजने में 5 मिनट हैं। तो वैसे तो मैं रुद्रप्रयाग क्रॉस कर सकता हूँ आज आराम से, लेकिन मैं सोच रहा हूँ रुद्रप्रयाग में उसी होटल में रुक जाऊँगा जहाँ मैं फर्स्ट डे रुका था। रुद्रप्रयाग से 5 किलोमीटर पहले पड़ जाता है, मतलब यहाँ से जाते वक्त। तो मैं सोच रहा हूँ वहीं रुक जाता हूँ, क्योंकि वहाँ का खाना भी अच्छा है और पीछे से रिवर व्यू भी है।
ओहो, तो भाई यहाँ पे पूरी बारिश लगी हुई है और यहाँ पे ले रखा है मैंने स्टॉप। बाइक इधर खड़ी है, ये थोड़ा सा शेड वाला था, यहाँ पे बाइकें खड़ी हैं। बाकी अब जब थोड़ा सा बारिश हल्की होगी उसके बाद ही आगे बढ़ेंगे। वैसे तो मेरे पास रेनकोट वगैरह है, लेकिन रेनकोट में भी यार थोड़ा थोड़ा तो मतलब भीग ही जाते हैं ना, फिर कैमरा वैमरा भी संभालना पड़ता है, तो थोड़ा सा रुक के चलते हैं। ये पहुंच गए हम ऊखी मठ। ये आ गया हमारा मदमहेश्वर वाला गेट। यहाँ से आगे को ये चौपता तुंगनाथ चले जाती है रोड, और हम जाएंगे वापस रुद्रप्रयाग की तरफ को। ये देखो भाई क्या ज़बरदस्त वाटरफॉल है। और यहाँ पे ये एक ब्रिज, पहाड़ के नीचे हल्का हल्का पानी बरस रहा है इसमें। तो बस अभी थोड़ी देर में पहुँच जाएंगे हम वहीं होटल में जहाँ फर्स्ट डे स्टे किया था, Raibar hotel and restaurant. Okay, तो हमारा होटल आने ही वाला होगा, लगभग 8-10 किलोमीटर रह गया है, तो सीधे होटल में ही मिलते हैं आप।
ओके, तो अभी टाइम हो रहा है सुबह का 8:30 और मैं यहाँ पहुँच गया था शाम को लगभग 6:30 बजे के आसपास। शाम को आने के बाद मैंने अपने ये गीले कपड़े हो गए थे थोड़ा, वो बदले, थोड़ा सुखाने डाले, चार्जिंग वगैरह लगाई। तो उसके बाद फिर लगभग 8:30 के आसपास मैंने खाना खाया, जो कि बढ़िया टेस्टी हो रहा था। दाल चावल ही खाया मैंने, लेकिन बढ़िया था, टेस्टी था। और वैसे भी मैं मेनली यहाँ पे खाने के उससे ही आया था कि खाना अच्छा है यहाँ का, तो मैंने कहा रात का स्टे यहीं करते हैं, कहीं और करने से अच्छा। फिलहाल ये रूम कुछ ऐसा है मेरा, यहाँ पे एक आध पावर बैंक चार्जिंग में लगा है, बाकी ये थोड़ा सामान फैला है। यह है मेरे रूम का फ्रंट, बाइक रूम के सामने ही लगी है। और इसके अलावा ये पीछे रिवर व्यू है। बाकी इसके बाद मैं अपनी पैकिंग वगैरह करूँगा और फिर बढ़ जाएंगे हम घर के लिए। तो फ़िलहाल आज के वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Till then good bye.